नमस्कार मित्रों, फंडामेंटल इन्वेस्टर चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम यहां पे tata power कंपनी लिमिटेड के बारे में बात करने वाले हैं। इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स आए उसके बारे में बात करेंगे। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ वालों ने इसके क्या टारगेट्स दे के रखे, क्या वो अचीव होंगे और हमारे टारगेट्स क्या होने वाले, इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। मैं वहाँ पे अच्छे अच्छे स्टॉक देते रहता हूँ ट्रेडिंग के लिए, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट होते रहे। अभी बात करते हैं दोस्तों, इसकी जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था उसमें लगभग नियर 4% यहाँ पे स्टॉक डाउन था। देख सकते हैं लगभग 3.91%। अगर पॉइंट्स के हिसाब से बात करेंगे तो 5.10% के हिसाब से डाउन था। अगर बात करते हैं कम, इस कंपनी के 1 ईयर रिटर्न्स की तो लगभग 62% रिटर्न दे चुका है, जो कि बहुत बढ़िया है। बैंक से तो बहुत ही अच्छा है। बैंक ऑन एन एवरेज लगभग 7% का रिटर्न देती है और इस शेयर ने 62% का रिटर्न दे चुका है। सो मुझे लगता है ये शेयर लॉन्ग टर्म में कितना अच्छा करेगा इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं इस कंपनी के बिजनेस कैसे कैसे, कितने परफॉर्मेंस इनके दिए हुए हैं, तो चलिए जान लेते हैं इस वीडियो में। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो जो इनका पावर पोर्टफोलियो है वो लगभग 1800 मेगावाट्स का है, जो कि बहुत बढ़िया है, क्योंकि इतना तो मुझे लगता है अदानी पावर्स वालों का भी नहीं है, जो कि इनके बड़े कंपटीटर है इन मार्केट। अगर बात करते हैं और सेकंड कंपटीटर है रिलायंस पावर, जो कि बहुत एज अ प्राइवेट प्लेयर, अगर हम पब्लिक सेक्टर के बारे में बात करते हैं तो बहुत सारे स्टॉक से बड़ा एज अ प्राइवेट प्लेयर तीन ही प्लेयर है जो कि इनसे बहुत बड़े नहीं है। इनका जो शेयर प्राइस भी उनसे बहुत अच्छा खासा है और बाकी की चीज़ें फंडामेंटल्स भी बहुत अच्छी खासी है। अगर कंपनी के हम देखते हैं कि किस किस सेक्टर में इनके जो प्लान्स है वो स्टैब्लिश है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं thermal account for 69% followed by solar 14%, wind energy 7%, hydro 7% और वेस्ट एंड हीट में 3% है। तो यहाँ पे 100% का पोर्टफोलियो तो जरूर है, बट अलग-अलग चीज़ों में डिस्ट्रीब्यूटेड है, डिवाइड किया हुआ है, जो कि बहुत बढ़िया है। अगर इस दो इन दोस्तों इसके सेगमेंट्स के बारे में बात करते हैं, किन चीज़ों से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आती है, तो यहाँ पे दिया हुआ है जनरेशन सेगमेंट 37% रेवेन्यू इनकी आती है, जो कि बड़ी बड़ी, अ, कह सकते हैं कोल गैस एंड ऑयल जो चीज़ें बनाते हैं उनमें से आती है। दोस्तों रिन्यूएबल सेगमेंट से 16% के रेवेन्यू आती है, आप यहाँ पे पॉज करके पढ़ सकते हैं सभी चीज़ें। और जो थर्ड थिंग है वो ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन से आती है, जो कि सबसे ज़्यादा है, लगभग देख सकते हैं 36%, जो कि सबसे ज़्यादा है दोस्तों। अगर इनका मेन चीज़ देखेंगे, company retail customers expanded from 3 million to 12 million after acquisition take in Odisha distribution business. अभी इनका जो एक्विजिशन हुआ था वो 51% उस कंपनी पे हो चुका था, मतलब ये पूरे ओन मालिक हो चुके हो कंपनी के। कह सकते हैं कि अभी 51% किसी भी कंपनी पे स्टेक बनता है हमारा, तो हम उसके प्रमोटर हो जाते हैं या फिर पूरे मालिक हम हो जाते हैं। उसके बाद हम जो भी चाहे डिसीजन ले सकते हैं कंपनी में। अगर भले ही हम प्रमोटर ना बने, पर हम कंपनी पे इतना प्रेशर कर सकते हैं जो हमें चाहिए वैसे बिजनेस उन्हें करना पड़ेगा, या फिर हम अपनी इन्वेस्टमेंट्स हटा देंगे तो उनको कैश नहीं रहेगा, मार्केट से भी नहीं होगा और किसी से भी नहीं होगा। सो मुझे लगता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग 30 लाख से 1 करोड़ 20 लाख तक इन्होंने अपने कस्टमर्स बढ़ाए just in one acquisition Odisha distribution business. अभी उसके बारे में बात करता हूँ आगे, तो उससे पहले इस कंपनी के थोड़े से टेक्निकल जान लेते हैं, कंपनी के फंडामेंटल्स हम देखने वाले, उसके पहले कंपनी के टेक्निकल जान लेते हैं, कहाँ पे एंट्री होनी चाहिए और कहाँ पे एग्जिट लेना है, इसके बारे में जान लेते हैं। तो चलिए आपको दिखा देता हूँ।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं इस कंपनी का चार्ट पैटर्न है, बट इसके बारे में बात करने से पहले मैं कुछ चीज़ों को आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। वो चीज़ें ये होंगी कि कंपनी जिस सेक्टर में काम कर रही है क्या उस सेक्टर में भी डिमांड है या फिर नहीं है। नहीं तो हम किसी कंपनी के पीछे पड़े रहे, उस सेक्टर में डिमांड नहीं होगी तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं। सेक्टर अगर रन नहीं कर पाता तो स्टॉक ज़्यादा रन नहीं करता है। सो अगर देखेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं India peaks power demand touches all time high 257 gigawatt in July 7। अभी दोस्तों ये रिकॉर्ड बहुत छोटा है, आपको इसके पहले का भी रिकॉर्ड दिखा देता हूँ जो कि कंस्टेंटली ब्रेकआउट पे ब्रेकआउट, मतलब आप कह सकते हैं कि रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड तोड़े जा रहा है और एक न्यू हाई बना रहा है। लगभग आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे साइड 31 जनवरी को 189 गीगावाट का पीक था जो कि सबसे ज्यादा था। उसके बाद जून 2021 में गीगावाट लगभग देख सकते हैं 191 गीगावाट, उसके बाद जुलाई 6 में 197 का गीगावाट यहाँ पे यूज्ड हुआ है। आप सोच सकते हैं जो कंस्टेंटली फ्रॉम 189 टू 197 और अभी के लिए 200 गीगावाट का यहाँ पे कंजम्पशन हुआ है। सो मुझे लगता है कि कंस्टेंटली आप अगर पावर सेक्टर में डिमांड है तो स्टॉक में भी डिमांड अच्छी खासी दिखाई देगी दोस्तों। और भी कुछ बातें करना चाहता हूँ दोस्तों इस शेयर के बारे में। Buy Tata power company target prices 156 rupees HDFC securities. अभी इस शेयर की प्राइस चल रही है नियर 129 रुपीज और इसका जो टारगेट दिया है HDFC securities ने वो लगभग 156 रुपीज का दिया है। मेरे टारगेट्स इसके लिए लॉन्ग टर्म के तो 600 के हैं, बट स्टिल मैं कहूंगा इस कंपनी के जब तक मैं टेक्निकल्स नहीं देखता हूं, जब तक फंडामेंटल्स नहीं देखता हूं, तब तक मैं इन्वेस्ट नहीं करूंगा। सो आपको भी यहाँ पे पूरे टेक्निकल्स और फंडामेंटल्स देखने पड़ेंगे। तो चलिए आपको दिखा देता हूँ अभी के लिए जो ये शेयर किस फेज में है वो दिखा देता हूँ। दोस्तों देखो लगभग थोड़े दिन पहले इसमें बहुत अच्छा खासा जंप अप मिला था, लगभग कह सकते हैं कि जून 2021 में यहाँ पे 3-4 कैंडलस्टिक ऐसी बनी थी जो कि बहुत बढ़िया ब्रेकआउट करके अपसाइड गई और ये शेयर कंस्टेंटली सिंस मार्च 2020 ये शेयर कंस्टेंटली यहाँ पे अप ट्रेंड में है और अच्छा खासा प्रॉफिट कमा के दे रहा है। अगर बात करते हैं कंपनी के जो रेजिस्टेंस है और सपोर्ट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमने बॉक्स जो बॉक्स थ्योरी हम पढ़ी है, बहुत बार हमने पढ़ी है, तो यहाँ पे उसने आराम से ब्रेकआउट दे दिया था। हम हमेशा कहते हैं कि जब तक सिंग थ्री कैंडलस्टिक इसमें नहीं बनती है, बॉक्स ब्रेकआउट ब्रेकआउट होने के बाद जब तक थ्री कैंडलस्टिक अच्छी अच्छी नहीं बनती तब तक कोई भी हमें बाय पोजीशन नहीं बनानी है और जब तक वॉल्यूम भी अच्छा खासा नहीं मिलता। सो यहाँ पे देखिए कोई बड़ा बहुत बढ़िया वॉल्यूम भी नहीं आ रहा है और अभी तक इसने जो ब्रेकआउट दिया था वो वापस क्लोज हुआ है बॉक्स में। सो अभी तक हमें इसमें ट्रेड कोई नहीं लेना है, बट मैं आपको बताता हूँ इसमें ट्रेड कहाँ लेना है। दोस्तों अगर ये शेयर कंस्टेंटली यहाँ से डाउन होता गया नीचे और ये दो इसके सपोर्ट से आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दो इसके सपोर्ट से अगर यहाँ पे वो रुका कितने रुपीस पे, 118 रुपीस पे, और यहाँ से बाउंस बैक करता है तो आफ्टर सेकंड कैंडल हमें यहाँ पे बाइंग पोजीशन बना लेनी है। अगर यहाँ से ब्रेकआउट होके वो छोड़ थोड़ा सा नीचे आके रुकता है और लगभग कितने पे, 116 रुपीस पे, दो रुपए का गैप है। बट अगर इसके नीचे जाता है तो हमें इसमें कोई भी पोजीशन नहीं बनानी। आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हो क्योंकि पूरे के पूरे मार्केट्स फिर इसके अपोजिट हो जाएगी, कैंडलस्टिक पैटर्न जो अपोजिट हो जाएगा, इंडिकेटर्स अपोजिट हो जाएगी, डिमांड एंड सप्लाई यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगी। सो मुझे लगता है कि इसके बाद हमें कोई भी इसमें पोजीशन नहीं लेनी। आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हो इसके बाद पर, जब तक ये 116 रुपीज के लेवल तोड़ ना दे। अभी दोस्तों एक चीज आपको यहाँ पे क्लेरिफाई कर दूं, ये मैंने क्या है, ये जो दो यहाँ पे लाइंस मारी वो ऐसी मजाक मजाक में नहीं मारी है। यहाँ पे दो बार इसको अच्छा खासा बाउंस बैक मिला है, एक बार यहाँ पे लगभग देख सकते हैं 28 जुलाई को, और सेकंड टाइम यहाँ पे मिला है लगभग 24 जून को। उसके बाद दो यहाँ पे नीचे मिला था लगभग देख सकते हैं, ये रेड और ये रेड कैंडल लगभग 11 जून को, उसके बाद 18 जून को। सो मुझे लगता है एक, एक देखिए डे पैटर्न है, कोई बहुत बड़ा पैटर्न है नहीं, आपको इजी समझ में आ गया होगा क्या करना है। जब तक 116 का लेवल यहाँ पे टच नहीं होता तब तक हमें कुछ नहीं करना है। अगर यहाँ पे बॉक्स के बाहर वॉल्यूम के साथ जा रहा है तो थर्ड कैंडल पे बाय करनी है, और अगर यहाँ पे आके रुक रहा है फर्स्ट, फर्स्ट लाइन पे, जो कि फर्स्ट सपोर्ट है हमारा 118 रुपीस का, वहां पे अगर टच करके बाउंस बैक दे रहा है सो बाय कर लेना है सेकंड कैंडल पे, वो भी वॉल्यूम के साथ। वॉल्यूम देखना, वॉल्यूम मिस नहीं करना है। और यहाँ पे 20 EMA और 50 EMA भी यूज कर लेना है। वो कैसे करना है मैं आपको आगे आगे बताते जाऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों अभी इस कंपनी के थोड़े से फंडामेंटल्स भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे लगभग 40,325 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। कंपनी ने डिविडेंड कुछ ज़्यादा दिया हुआ नहीं है, कंपनी खुद पे विश्वास कर रहे हैं कि हम बिजनेस एक्सपेंशन करेंगे, सिर्फ डिविडेंड देके अपने इन्वेस्टर को फंसाना नहीं है। अगर इसके हाई एंड लो देखे जाए तो पचास रुपए से एक सौ अड़तीस रुपए तक गया है, लाइकली हम कह सकते हैं। इसमें लगभग जो रैली थी वो 150% की थी, जो कि बहुत अच्छी है दोस्तों। क्योंकि देखो दोस्तों, अगर आपका बड़ा गोल है, कंपनी बड़ी चुन रहे हो, बहुत बड़ी, जिसका वर्ल्ड वाइड बिजनेस है, तो वो कंपनी लाइकली अच्छे खासे रन कर चुकी होती है। इवन इन लास्ट जब राकेश झुनझुनवाला ने कहा था, मेरा जो सेकंड स्टॉक था वो tata power था, जो कि डेढ़ सौ रुपये पे लेके मैंने एक हज़ार रुपये में बेचा था विद इन ईयर। तो ये जो पुराने स्टॉक्स होते हैं वो ज़्यादा रन नहीं कर पाते। रीजन है इसका, लगभग इसके जो नंबर्स ऑफ शेयर है 320 करोड़ है। समझ सकते हैं इतने शेयर्स कौन खरीदा गया, ये सबसे बड़ा यहाँ पे कह सकते हैं कि ये सबसे बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है, या फिर कह सकते हैं कि ये बुरी चीज़ है स्टॉक के बारे में। जो पुराने होते हैं वो ज़्यादा रन नहीं कर पाते, ये और रियलिटी है। जैसे कि पीएसयू स्टॉक्स हो गए, वो भी ज़्यादा रन नहीं कर पाते। बट इसके जो टारगेट्स मैंने 600 क्यों दिए वो मैं आपको आगे आगे बताता हूँ। कंपनी की जो करंट मार्केट प्राइस है वो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ है, जब कंपनी के फ्री कैश फ्लो छः हज़ार छः सौ इकहत्तर करोड़ रुपीज़ के, जो कि ब्रिलियंट है भाई, ब्रिलियंट है। इतने मा-, इतने फ्री कैश फ्लो अच्छे खासे तो बड़ी बड़ी कंपनी भी नहीं कर पाती है। कंपनी पर डेप्ट देखा जाए तो लगभग 46,000 करोड़ रुपए का है, जो कि अपने मार्केट कैप से ज़्यादा है। It's a risky but company की अगर हम और चीज़ें देखी जाए, प्रमोटर होल्डिंग्स 46.9 की है, प्लेज 1% का है, हम ये कह सकते हैं। अगर कंपनी के इंटरेस्ट देखेंगे तो लगभग तीन हज़ार आठ सौ छाछठ करोड़ का यहाँ पे इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, जो कि लगभग 10% भी अपने डेप्ट पे नहीं बनता है, जो कि कह सकते हैं कि गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट से इनको कंसेशन मिल चुका है या फिर लो इंटरेस्ट पे इन्होंने डेप्ट उठाया हुआ है। तो दोस्तों अभी इस कंपनी के थोड़े से बैलेंस शीट पे ध्यान देते हो तो थोड़ा सा प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में देख लेंगे। अभी कितना स्ट्रांग है उस पर डिपेंड करता है कि हमें कितनी लॉन्ग पोजीशन बनानी है। दोस्तों अगर इस कंपनी के बारे में बात करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे साइड की कंपनी के नियर 2000 करोड़ के प्रॉफिट से वहाँ से लगभग इन्होंने 2500 करोड़ के प्रॉफिट्स किया, बट उसके पहले लगभग 3693 करोड़ के प्रॉफिट हुआ करते थे। वहाँ से बहुत बड़ा इनको स्लिप हुआ या फिर कह सकते हैं कि यहाँ पे सेटबैक लगा हुआ है। अभी इस कंपनी के थोड़े से बैलेंस शीट के बारे में बात कर लेते हैं। शेयर कैपिटल कुछ ज़्यादा बढ़ा, बढ़ाया नहीं था इन्होंने, बट 2018 में बहुत कुछ बढ़ा दिया था, 516 करोड़ का किया था, जो कि अच्छी बात नहीं है। अगेन मैं इन कंपनीज के बारे में बात करता हूँ कि जब share capital numbers of shares बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो रन नहीं कर पाते शेयर्स। रिजर्व्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कंस्टेंटली रिजर्व्स अपने बढ़ा रही है कंपनी। बोरोइंग की अगर बात करेंगे तो लगभग एक, लगभग बावन हज़ार करोड़ के आसपास की बोरोइंग थी, वो अभी 46,000 करोड़ की की है, जो कि बहुत अच्छी बात है। कंपनी की अगर फिक्स असेट्स देखेंगे तो कंस्टेंटली यहाँ पे इंप्रूवमेंट आपको दिखाई देगी फ्रॉम 27,000 करोड़ टू लगभग अभी देख सकते हैं 51,000 करोड़ के नियर इन्होंने अपनी 52,000 पकड़ लीजिए, 52,000 करोड़ के नियर इन्होंने अपने फिक्स असेट्स किए हुए। कंपनी के अदर असेट्स देखेंगे तो वो भी बहुत अच्छे खासे ग्रो हो चुके हैं फ्रॉम 12,772 करोड़ टू 30,029 करोड़। सो यहाँ पे बहुत अच्छा खासा जंप अप इनके बैलेंस शीट में दिखाई दे रहा है। रिजर्व ये अपने अच्छे खासे बढ़ा रहे हैं, बोरोइंग घटा रहे हैं, फिक्स असेट्स बढ़ा रहे हैं और कह सकते हैं अदर असेट्स बढ़ा रहे हैं। इन्होंने अपनी जो investment है वो लगभग two thousand eighty, two thousand eight hundred and forty one crore की थी, वहाँ से बढ़ा के thirteen thousand and one hundred and forty nine crore की की है, जो कि बहुत बढ़िया एक्सप्लेनेशन है। ग्रोथ करते जा रहे हैं, डिमांड है पावर सेक्टर में। सो अगर टारगेट्स के बारे में बात करते हैं तो लगभग 2 इयर्स इस टारगेट में पहुंचने में लग जाएंगे, जो कि पीसफुल इन्वेस्टर्स के लिए बहुत अच्छा है, जो कि लॉन्ग टर्म का सोचते हैं कि शेयर में लगा दूं भाई साहब, टेंशन नहीं चाहिए मार्केट कितना भी गिरे। सो ये शेयर आपके लिए बेस्ट है। कंपनी tata ग्रुप से बिलोंग करती है, जो कि बहुत बढ़िया है। और tata ग्रुप्स की कंपनी देखो, tata है तो ट्रस्ट है, आप वहाँ पे इजीली ट्रस्ट करके किसी भी शेयर में इन्वेस्ट कर सकते हो। जस्ट आपको एक चीज़ की ज़रूरत है कि कंपनी कितना कमा रही है वो देख लीजिए। अच्छा खासा गेन कर रही है, जो कि कंपनी 2000 करोड़ के नियर अगर प्रॉफिट्स कमा रही है, सो आराम से सिक्स, सिक्स हंड्रेड, सेवन हंड्रेड के नियर ये कंपनी पहुँचती हुई आपको नजर आएगी। tata सिक्योरिटी अपना जो H D F C securities के वो टारगेट्स थे वो 3 मंथ्स के, बट मैं 2-3 सालों के आपको बता रहा हूँ, जो कि ईजिली यहाँ पे हो सकते हैं टच। तो अभी कंपनी के एक एक चीज़ बता आपको भूल गया, ये कंपनी को आपको ट्रैक करना पड़ेगा बार बार, क्योंकि there is lots of बहुत ज़्यादा यहाँ पे ट्रैफिक है इस सेक्टर में, बहुत ज़्यादा कंपटीशन भी है। सो इसीलिए आपको एक बार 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 इस कंपनी के चेकआउट्स करने पड़ेंगे। कुछ गलती कर रहे तो आपको एग्जिट पोजीशन बना लेनी है, बट मुझे नहीं लगता कि कोई कंपनी बड़ी गलती करेगी। सो आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ कल के वीडियो में, तब तक के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना और।